यहां पर साफ सफाई और तटवंद जैसी क्या चीजें बनी हुई है आप सब इसमें वीडियो में देख रहे होंगे कितनी अधिक दुर्गती है यहां पर जलकुंबी भी है और यहां पुलिया भी सही नहीं है पुवाल लगा रखा है इस तरफ भी कितनी अधिक जहार जंका है इसमें यहां भी कितनी गंदगी है जल आगे है लेकिन यहां पर सब काफी जैदा दुर्गती है लेकिन सरकारी योजनाओं से गोंती की साफ सफाई और तटवंद बनाने पर लाखों रुपिया खर्च कर दिया गया है देखिए यह मात्मा गांदी नरेगा योजना का व और स्रमान्स मानव दिवस 322 लगाये गया है पांच किलो मिटर में काम कराया गया है हालाइक यह तो तीन साल पराना बोर्ड है लेकिन हकीकत क्या है कितना अधिक काम हो रहा है यहां सब आप लोग देखी रहे हैं किस तरह से कितनी जाधा गंदगी है यहां पर और कहीं सफाइ कराने के नाम पर किवल रुप्या डखार लिया गया और बोर्ड लगा दिया यह लेकिन हकीकत में कोई काम यहां पर नहीं हुआ है देखिया आप सब के सामने है पुवाल बीननी में लगा हुआ है देखिए कितना बुरा हाल है बाबा क्या नाम है आपका अधे ले यहीं रहते हैं तेज अबावा इस्तल पर बजही गाट पर बताइए यहां एक बोर्ड लगा नरेगा क्या लाखोर रुपे काम हुआ साफ सफाई हुई सफाई तो कुछ दिखने रही है कब सफाई हुई क्या है तो क्या हुई थी कुछ सफाई आई सामने जो है अच्छा फोटो घचा लिए गये हैं हमारे गौं को शुटे है और अब जयता है अब आधमी हमारे जीसे को आपकुमागिला दुसरे मागिला ट्राली मागिला पंजाबी लोगन सबने कोस्ट करके तो यह पुलिया बांधी अच्छा अच्छा काम कुछ ने हुआ सफाई उपाई नहीं कभी कभी सफाई नहीं हुई इस उत्ति भाई जित्ति आप ने बताई बुद्टो दिखी ने रही बिल्कुल गते अच्छा अच्छा अप अपने उससे करात लोगना हिसे यहाँ गर दुचर्लोगनाई इसजाब कोछ प्राइश्टो काम के ने ह्वा क्यों पेत तूना पाना है और जैंस अच्छा शोठी में पूप ने ने हरो कि जैसे क्तर साफरते का मुवेशना थाषु कलवा गस्ट्वर प्ले काम के दूटूर में सॉर्शनाड